done ूजश्योफ अपकर हमेंहुन अब अगर हमें ऑप्रिशन एंप्रिफार को इस तरीके से इंतमाल करना हो कि हम इसी जो है यह कंपिरेटर के तोर पे इस अभार کना चारी हैं तो जब हमें इसी कमपिरेटर के तोर पे इस्तमाल करना हो इस वश्य में हम लोग क्या करती है। हम लोग दो चुन हरा है। और जो हमाँ पस V-negative है वह हमाँ पस एकपल आ जाते है V-E-K चुकि हम लोग ने यहां पर एक variable source attached कर दिया है और जो हमाँ पस V-positive है उसे हम लोग क्या करते हैं कि उसे हम लोग यहां पर V-R के साथ connected कर देते हैं V-R जो है वह basically हमाँ पस potential divider है जिसे हम लोग इस circuit के अंदर use करते हैं यह हमारा पसे potential divider है चुकि हमें मालूम है कि हमारा V-positive होता है इसे हम लोग non-inverting terminal कहते हैं और जो V-negative है इसे inverting terminal कहते हैं तो basically हम लोग नहीं क्या कि आपने inverting terminal को जो है एक variable source के साथ connect कर दिया और जो हमारा non-inverting terminal है उसे V-R जो है potential divider के साथ connect कर दिया अब इसके पास हम लोग यहां से एक wire देखे यहां पे potential divider आ चाता है इस तरीके से हम potential divider के साथ इसे connect कर देते हैं और यह potential divider जो है यहां पिसके साथ इस तरीके से इसके साथ connected होता है और यहां पर हम यहां पर एक और source provider कर देते हैं जिसे हम लोग VCC कहते हैं इसे VCC बाइस प्रणा देते हैं जो के हमें यहां पर V-Node input output voltage जो है वो प्रवाइट करता है इस VCC ने बिसके हमाय पस यहां पर out-group voltage बनाना होता है अब यह हमाय पर circuit है जो कि एक comparator का circuit होता है comparator की circuit में basically हम लोग क्या च्छिस करते हैं कि हम यहां पर i potential divider ले आते हैं comparator को जो है हम बहुत से जोगों पर इसक्माल करते हैं भी हम comparator के एक application के बारे में देखेंगे कि हम किस तरीके सी से night switch के तो इसक्माल करते हैं वो भी हम लोग यह operation amplifier के concept को इसक्माल करके करते हैं अब basically इसमें होता क्या है कि यह हमारे पस V note है यह हमारे पस output होता है यहR put voltage अगर तो हमारा पस positive आजाता हैं तो इसका मतलब यह है कि हमारे पस positive आगे है तो V positive जो है यह वरी हमाने पस voltage यह हमारे उम्हय का व्यनेगटिथ इसका मतलब है कि हमेंगे मारे बालतिज्ट्थ वाल्तिज्ट जो है greater than V negative के साथ और इसका basically और अगर यह चीज इस तरह के से आजाती है कि हमाँ पस पी नौट जो है वो जीरो के एकवाल आजाता है तो इसका मतलब यह हुआ कि हमाँ पस ब्री पॉसितिफ यह निकाल सकते हैं दो और यह तिन परस्स रिसर हमें यह बताता है कि वी नोट जो है वो पॉजिव होगा और जब यह पॉजिव होगा तो उस सिटेशन में हमाई पस वी आ जो हमाई पस पॉटेंशिय डिवाइडर का वोटेज है वो वेयाबल सोर्स के वोल्टेज से ज्यादा होगा दूसरी च आते हैं ले डिवाइडर करते हैं क्षै में पॉजिव सा गिनट को पोस्टेव संटेशिय है शचित में एक सब्सक्राइडर को उनुद्भ स्टों यह बतातो है तो इस एंका को रमाई प्लेटैर से जीड़न आ जाना चाहिए झांझार में यह खसेर्न पादिटर नेहता है मिनस जो आता है हमार पर साइन इसके concept को हम comparator के लगा देते हैं और comparator के साथ हम लोग electric bulbs वगरा लगा देते हैं और इसे हम लोग night switch के तौपर इस्तमाल करना है तो कि एन जो ही night switch को बनाने के लिए कि comparator के असा night switch को बनाने के लिए हम क्या करेंगे हम operational amplifier को इस तरीव करते हैं जिसके अंदर हम लोग comparator के concept चुश्ट और तरीके से ताहुआ करते हैं यह हमारे पस वी नोड और यह हमारे पस negative है और यह हमारे पस positive potential है हम क्या करते हैं कि हम यहां पर एक circuit उस करते हैं जिसके अंदर हम लोग तीन resistance इस्तमाल कर लेते हैं और एक resistance और इस्तमाल कर लेते हैं जिसे हम लोग light depending resistance करते हैं यहां पर हम लोग चार resistance इस्तमाल कर लेंगे for example कि यह हमारे पास जो resistance यहां पर आ रहे हैं इसे हम RLD केंगी यानि कि light depending resistance इसके बाद यहां पर हमारे पास एक और resistance आ जाती है similarly यहां पर हम एक resistance लगा लेते हैं और यहां पर भी हमारे पास एक resistance आ जाती है यह हमारे पास अब resistance R1 है यह हमारे पास resistance R2 है यह हमारे पास resistance R3 है अब हमें comparator को as a non-inverting terminal के तौर पर यूज करने के लिए हम क्या करते हैं कि हमारे पास यह जो भी पॉप अब night switch को as a comparator करने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि यह भी पॉजिटिव टर्मिनल है इस भी पॉजिटिव को क्या करते हैं कि हम यहां से इस रिजिस्टंस आर्टू के साथ कनेक्ट कर दोते हैं तरिकी से यहां पर यह कनेक्ट हो गई और जो हमाने पस भी नेगिटिव है इस भी नेगिट लेकिन हम लोग नहीं किया concept इसके माल किया यह चीज से हम लोगों को कहा के पदा चलिए यह comparator से पदा चलिए अब जैसे यह वी नोट पॉजिटिव केट करेगा हमारा यह जो बल्ग है यह लाइटिंग करना शुरू हो जाएगा मसलिब किसके अंदर से हमें लाइटिंग को रेन शुरू होजएगा यहाप गैखिए उसके इनदर बल्गमा तशिर होजएगा है कि नेगटिव जैट करेंगा तो नीचीम करेंगा दोसे क्या होगा कि यह बल्ग बंद होजीगा मसलिब वो रॉशन ही नहीं होग जिसलिए मैं इनपता में सुल दएगा और अगर यह पॉजिटिव गेट करेगा तो सिर्फ उसे सिचुशन में हमारा जो बग है वो रोशन हो सकता है और यहां पर हम एक जिस वोल्टिज को हम लोग कहते हैं कि यह हमारा पस VCC वोल्टिज है जिसका मतलब है कि में पस V positive है वो किसके को लाज़ेगा वी R2 के को लाज़ेगा अगर मुझे V R2 के वाए में बताना है तो यह वह वोल्टिज होगा जो रिजिस्टंस R2 के अंदर से फ्लॉक आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि यह हमारा पस कोई ला कोई करन्ट और उसके साथ R2 रिजिस्टंस आज़ेगी अगर मैं इस तरीकी से बताऊंगे यह में पस रिजिस्टंस R1 है इसके बात यहां पर में पस रिजिस्टंस R2 आई है इसके साथ हम लोग ने जो source अप्लाई किया है अगर मुझे आई के बारे में बताना हो तो मैं आई को इस तरीके से लिख सकती हूँ कि इमें पस CC वोल्टेज डिवाइड इडिवाइड र जो हमारा पस आज़ोती है R equivalent यहां पर चुक्कि दो रसेस्टंस इस्तमाल हो रही है तो मुझे R equivalent लिखना चाहिए इसका मतलब है में बस जो current आजएगा वो VCC divided by R equivalent इसका मतलब है R1 plus R2 के equal आजएगा अब मैं इस तरीके से लिख सकती हूँ कि चुक्क यह current के बार में relationship है तो मैं इसे यहां पर VCC divided by R1 plus R2 के form में लिख सकती हूँ अब यहां पे तो हम लोगों ने यह वाला function निकाला है जो हम लोगों ने अप्रेशन अप्रेशन के तो पर इस्तमाल करने के लिए लगाया था लेकिन हम लोगों ने इस कंपरेटर को इसी यह हमाए पास operation amplifier है इसे inverting बनाने के लिए किया है कि हमाए पास V negative था उसे हम लोगों ने इस resistance R3 के साथ इस line में कनेक्ट कर लिए यह V positive तो R2 के साथ connected है न और जो हमाए पास V negative है वो connected है R3 के साथ तो R3 के साथ हम लोगों ने connect क तो यह इसलिए किया गया है ताकि हम अपने अप्रेशन एंप्लिफार को इंवर्टिंग टर्मिनल के तोर पर भी इस्तमाल के सकें तो यहां पर अगर मुझे वी नेगिटिव क्रॉस वार्टर चाहिए तो यहां पर मुझे वी नेगिटिव के बारे में इंफ्रमेशन चाहिए तो उसे भी मैं सेम इसी तरह लिख सकती हो कि जो करन्ट फ्लो हो रहा है इंटो आर्ट्री के एक्वाल आजएगा अब इस करन्ट के बारे में हम लोगों को रिलेशन्टिप मालूम होना चाहिए उसके लिए क्या करने से यहां पर मुझे मालूम है कि में पास एक लाइट डिपेंडिंग रिजिस्टेंस लगी हुई है उसके बाद थोड़ा से नीचे में पास र्ट्री रिजिस्टेंस अब अगर इस के से में करन्ट के लिए रिलेशन्टिप निकालो तो मुझे मालूम ही कि करन्ट है वो वोल्टेश डिवाइड बाए हमाया पास जो हमाई है टोटल रिजिस्टेंस है उसके पला चाहिए अब यहां पर जो वोल्टेज वो वी सी के एकवल है और एक्विलन के वी आगी जो के वी र 3 के लिए रिलेशन्टिप निकाला तो वी र 3 को मैं इस तरही किसे लिख सकती हूं कि र 3 डिवाइड बाए र ल्ड प्लस र 3 इंटू बी सी सी जिस तरीके से हम लोग ने इसी कोई ने को बनाया सिमिलेली इसी कोई बी को भी बना लिया अब हमारा था ब्लस के वी नेगी टिवृ है यह था यहां पर हमारे पास एक बःवरियाब्य पर पंट्स तो इसके साथ को connected था जिसके equal उसे हम लोगों ने जीम किया था और operational amplifier को अगर जब हम लोग यूज करते है as a night switch तो night switch के अंदर जो यह हमारा पस पर आ जाती है variable source यह variable source depend करता है इस RLD के उपर daytime में हमें मालूम है कि light की intensity बहुत जादा होती है जिसके वज़से हमारे पास RLD की value जो है वह बहुत जादा small हो जाती है जिसके वज़से क्या होता है कि V negative या V R3 जो है greater than होती है V positive से तो जिसके वज़से क्या होता है कि हमारे पास V node है वह negative get कर लेता है और negative होने के व्यूज़ से हमारा switch है जिसके साथ हम लोग ने बब लगाया है वो उस वग जो है वो आ यहाँ रहता है और जैसे हमारा पास darker होता है मतलब के अंधेरा थाने लगता है तो पासक लाट की intensity कम हो जाती है जिसके विए से वह हमाँ पस increase होना शुरू हो जाती है जैसे वह increase होती है उस वक्त तो हमाँ पस V positive जो है V negative और V R 3 से वह increase हो जाता है और उस वक्त जो है V note हमाँ पस positive sign get कर लेते हैं जिसके जिसे हमाँ जो bulb है या जो भी night switch हम लोग इसक्माल कर रहे हैं वह उस वक्त brighter होना शुरू हो जाता है उस वक्त हमें रोशनी प्रवाइड करना शुरू हो जाता है जिसका मतलब है कि जब हमाँ पस V negative आज है तो V negative हो या हमाँ पस V R 3 हो अगर तो यह greater than V positive है तो इस वक्त जो हमारा V note है वह get करेगा negative और हमारा switch है वह off रहेगा लेकिन जैसे date night आएगी तो night में क्या होता है कि V negative हो या V R 3 हो वह smaller होना शुरू हो जाते हैं V positive से जिसके जिसके हमाँ पस V note हो positive charge get कर लेता है और हमाँ पास nut switch है वह on हो जाता है अब comparator को हम लोगों ने use कर लिया comparator से हम लोगों ने net switch बनाना भी देख लिया और हमने यह भी देखा है कि operation amplifier को किस तरीके से इंवर्टिंग और नॉन इंवर्टिंग एंप्लिफार के तोर पर इस्तमाल करते हैं इसके बिसिकलिए हम सिर्फ यह पता चुलता है कि हमारा voltage gain किस तरीके से आएगा तो यह कुछ operation amplifier के बारे में था और comparator के बारे में था और किस तरीके से इंवर्टिंग पर आज दनार चुछ के तो पर समाल करते हैं उसके बाने में जाएगा